दोस्तों, अगर आपका लक्ष्य विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। हम आपके लिए लाए हैं UGC NET Economics के दो कोर्सेज, जिसमें आपको 100 प्लस वीडियो के अलावा chapter wise notes, test series और पास छह के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। इसके लिए आपको हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL download करनी होगी। वहां पर आपको UGC NET, PGT economics, assistant professor, UPSC economics optional आदि 250 से अधिक कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप फ्री नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारे एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल में फ्री नोट्स डाउनलोड का भी ऑप्शन है। दोस्तों दोस्तों हम आप बच्चों को UGC NET का पूरा का पूरा कोर्स कवर करा रहे हैं। इस पूरे के पूरे प्रोसेस में अब हम Public Economics पर आ गए। Public Economics में हमने पहले चार चैप्टर कवर करा दिए, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं लेसन नंबर फाइव से। तो बच्चों लेसन नंबर फाइव जो है वो उसका नाम है पब्लिक डेप्ट्स, यानी कि गवर्नमेंट जो है वो उधार लेती है, और जो गवर्नमेंट उधार लेती है चाहे वो इंटरनल सोर्स से ले चाहे वो एक्सटर्नल सोर्स से ले, उसको मिलाकर बोलते हैं पब्लिक फाइनेंस या public economics, public debt sorry. तो पब्लिक डेट्स क्या होती है और ये पब्लिक फिस्कल डेट से किस तरीके से अलग होती है वो भी आपको एक बार पता होना चाहिए। ये सब हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है अपनी वीडियोस के माध्यम से। इसके अलावा public debt जो ली जाती है उसके क्या क्या ऑब्जेक्टिव है वो भी आपको पता होना चाहिए। इसके क्या एडवांटेज है पब्लिक डेट्स के, क्या डिसएडवांटेज है ये भी आपको पता होना चाहिए, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ है वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा क्लासिफिकेशन ऑफ पब्लिक डेट्स, यानी कि जो पब्लिक डेट्स है उसको किस किस तरीके से आप क्लासीफाई कर सकते हो, इसमें से इंटरनल डेट्स और एक्सटर्नल डेट्स होती है, ठीक है जी। इसके अलावा productive and unproductive public debts होती है, redeemable and irredeemable public debts होती है, funded and non unfunded public debts होती है। इसके अलावा वॉलेंट्री एंड कंपलसरी डेट्स होती है, short term, medium term and long term public debts होती है। तो क्लासिफिकेशन आपको पढ़ना जरूरी है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी जरूरी है और आपको कंसेप्चुअली नॉलेज होनी भी चाहिए। इसके अलावा method of repayment of debts, यानी किस तरीके से जो आपने डेट ली है उसको आप किस किस तरीके से पेमेंट करोगे, क्योंकि जो गवर्नमेंट डेट लेती है, जो उधार लेती है, उसको वापस करना भी तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। तो किस किस तरीके से गवर्नमेंट वापस करेगी उसको भी आपको डिटेल में इस वीडियो के माध्यम से आपको पढ़ाएंगे, जिसमें से कई तरीके हैं। मैं आपको ये सारे के सारे पॉइंट डिटेल में समझाने वाला हूँ वीडियो के माध्यम से, आप एक बार देख लीजिए, इससे आपको एटलीस्ट ये आइडिया हो जाएगा कि आपको आखिरकार पढ़ना क्या क्या है। इसके अलावा the burden of public debts, ये भी आपको कवर करना है। बर्डन और किस तरीके से पब्लिक डेट का बर्डन जो है वो लोगों पर पड़ता है, डायरेक्ट बर्डन क्या है, इनडायरेक्ट बर्डन क्या है, रियल बर्डन क्या है, मनी बर्डन क्या है, ये सब आपको डिस्कस करने हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यानी कि ये सारी की चीज़ें आपको कर लोगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपका पूरा का पूरा टॉपिक कवर हो जाएगा, एक एक चीज़ कवर हो जाएगी। एग्जाम में कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो कि हमारे नोट्स से, हमारे वीडियो कोर्स से अलग आए, ये मैं आपको पसंद प्रॉमिस कर रहा हूँ। इसके अलावा effective of public debts, effect क्या है या पब्लिक डेट्स का, ये भी आपको डिस्कस करना है। तो ये सारे के सारे टॉपिक आपको कवर करने। इसके अलावा बच्चों मैं आपको ये बता देता हूं कि हमारी एप्लीकेशन के माध्यम से अगर आप कोर्स को एक्सेस करते हो तो आपको वीडियो कोर्स के अलावा टेस्ट सीरीज मिलेगी, इसके अलावा पीडीएफ नोट्स और आपको सिस्टमेटिकल तरीके से बुक्स का बुक्स मिलेंगी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप अगर हमारे कोर्स को ज्वाइन करते हो तो आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। पीडीएफ नोट्स, टेस्ट सीरीज, बुक्स, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो वो आप वहां से एक्सेस कर सकते हो बच्चों। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।